मैं हूँ RS Rana, physics faculty Chandigarh. आज मैं आपको BERNOULLIS THEOREM के बारे में एक्सप्लेन करूँगा। मैंने बहुत सारी बुक्स में देखा है और कई वीडियोस देखे हैं जो कि लोगों ने अपलोड किए हुए हैं, जिनमें BERNOULLIS THEOREM के बारे में बिल्कुल कोई भी मुझे अच्छा नहीं लगा कि मतलब ठीक तरीके से एक्सप्लेन नहीं किया गया। यार देखिए यहाँ पे क्या है, ये एक non uniform cross sectional area वाले ट्यूब है। यहाँ से फ्लूइड एंटर करता है और यहाँ प्रेशर पी वन है। यहाँ पे हमें वर्क करना पड़ेगा फ्लूइड के ऊपर ताकि फ्लूइड जो है वो यहाँ तक पहुँच जाए, इस एंड तक पहुँच जाए। यहाँ पे हाइट एच टू है जो कि ज़्यादा बड़ी है इससे एच वन से, और area of cross sectional tube का यहाँ पे ए वन है, यहाँ पे ए टू है। सपोज करिए फ्लूइड मूव करता है वेलोसिटी we one से, ये जो ग्रीन वाला वॉल्यूम है डी वी, और यहाँ पे फ्लूइड मूव करता है इतना वॉल्यूम, यहाँ वेलोसिटी we to है। अब हम एक चीज़ नोटिस करेंगे यहाँ पे, वो ये है कि यहाँ पे जो फोर्स लगा फ्लूइड पे वो लगा P one A one, because pressure to area force है। और यहाँ पे फोर्स जो फ्लूइड ने लगाया, यहाँ पे हमने फ्लूइड पे फोर्स एक्ट करवाया, यहाँ पे फोर्स जो है फ्लूइड के बाय the fluid, तो वो है पी टू ए टू। अब हम इसको आगे कंटिन्यू करते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखिए, मैंने बताया था वॉल्यूम we one से एंटर कर रहा है fluid, distance D x travel करता है, और यहाँ पे इस एंड पे distance D x two travel करता है। यहाँ पे हम फोर्स एफ वन जो है फ्लूइड जो है उसके ऊपर हम लगा रहे हैं, यहाँ पे फ्लूइड फोर्स लगा रहा है। तो नेट वर्क डन जो फ्लूइड के द्वारा होगा वो होगा, ये देखिए एफ वन डी एक्स लिखा है, एफ वन डी एक्स और ये minus F two D x है, because ये जो वर्क डन है ये एक्सटर्नल एजेंसी के द्वारा किया जा रहा है फ्लूइड के ऊपर। यहाँ पे फ्लूइड खुद वर्क कर रहा है because ये हाइट एच वन है, ये एच टू है और H two is greater than H one, तो नेट वर्क डन तो यही हुआ। अब आगे देखिए, net work force F one को हमने पी वन ए वन लिखा है because force is equal to pressure into area, simple है। और आगे नेक्स्ट देखिए, work done per second, work done per second में क्या होगा, D x one by D T कर दिया मैंने, यहाँ पे भी डी टी से डिवाइड कर दिया, वर्क डन पर सेकेंड हो गया। अब यहाँ पे देखने वाली चीज़ क्या है वो समझिए ध्यान से, density mass over volume, volume is equal to mass over density, volume per second है ये basically, this is not volume, this is volume per second. तो मैं ये कहूँगा कि ये area of cross section into distance is volume, और नीचे डी टी है तो वॉल्यूम पर सेकेंड हो गया। ये देखिए, ये देखिए ये एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, ये डिस्टेंस डी एक्स है, तो बेटा सिलेंडर बन गया ना छोटा सा, सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है, area of cross section to distance. तो यहाँ पे वही हुआ है, इसलिए ये लिखा गया एम बाई रो। यहाँ से देखो मैंने समझा दिया कैसे आया, यहाँ पे भी एम बाई रो आया, यानी mass over density. What is this, this is the mass flowing per second, mass of fluid per second passing.
तो net work done per second is given is equal to increase in potential energy plus increase in the kinetic energy. Fluid की पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज हुई है क्योंकि एच वन एच टू ज़्यादा है एच वन से, और काइनेटिक एनर्जी भी इंक्रीज हुई है क्योंकि वेलोसिटी वी टू ज़्यादा है। अच्छा हाँ, आप, आप पूछोगे वेलोसिटी वी टू कैसे ज़्यादा है? बेटा एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जब कम होता है तो वेलोसिटी बढ़ जाती है, कंटिन्यूटी इक्वेशन बोलती है ये A one V one is equal to constant होता है, तो ये वेलोसिटी ज़्यादा होनी चाहिए। अब हम इसको यहाँ पे इसकी, इसको इक्वेट करेंगे, इक्वेशन वन और टू को इक्वेट कर दी, ये देखिए वन और टू को इक्वेट कर दिया, एम वन एम से एम कैंसिल हो गया थ्रू आउट द इक्वेशन। अब हमने सेपरेट कर दिया P one rho plus G H one plus half V one square, और इधर भी P two rho plus G H two plus half V two square. इसका मतलब ये हुआ कि P by rho plus G H plus half V square is equal to constant, और यही बर्नौली थ्योरम है बेटा। कोई भी आपको प्रॉब्लम है तो आप कमेंट्स में लिख देना। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो ऐसे ही मैं आपको दस पंद्रह आर्टिकल जो भी प्लस वन के सारे इसमें अपलोड कर दूंगा, लेकिन आपके कमेंट्स आने के बाद। ओके बेटा, थैंक यू।